जो इंसान अपना घमंड नहीं छोड़ता, एक दिन उस इंसान को सब छोड़ देते हैं। कभी-कभी घटिया लोगों का इलाज भी घटिया तरीकों से ही करना पड़ता है। पहले के जमाने में लोग एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाते थे और आजकल लोग एक दूसरे का ब्लड प्रेशर बढ़ाते हैं। समस्या का समाधान बाद में करो, उससे पहले समस्या देने वाले का करो। जैसे जैसे जिसे जिन्दगी गुजरती जा रही है, यह एहसास होता जा रहा है कि कोई किसी का नहीं होता है। जिस दरवाजे पर आपकी कदर ही ना हो, उसे बार-बार खट-कटाया नहीं करते। अकसर लोग बहुत आसानी से बोल देते हैं कि बीती बाते भुला दो, लेकिन उन बातों से हमारे उपर क्या बीती है, वो यह पूछना ही भूल जाते हैं। कोई गलती जो बार-बार दोहराई जाए, वो गलती नहीं होती, बलकि मर्जी होती है। अच्छे लोगों में एक खूबी होती है, कि वो अपने बुरे वक्त में भी अच्छे ही होते हैं। लोग आपको पहचानना ही बंद कर दें, उससे पहले ही अपनी पहचान जरूर बना लेना। जूट को यदि आप भीरे से भी कहोगे, तो सब लोग सुलनेंगे, लेकिन जब आप सच बोलोगे, तो चिलाने पर भी आपकी बात कोई नहीं सुलेगा। कभी-कभी जिन्दगी में अकेला रहना भी ज़रूरी है, कुछ से बाते करने के लिए। प्रशंसा स्विकार करने में विनम्रता होनी चाहिए, और भूल स्विकार करने में गर्व होना चाहिए। जीवन का हमसफर ऐसा होना चाहिए, जो आपके साथ बैट कर रिष्टे के बेच की गलत फहमियों को सुलजाना चाहे, ना कि ये कह दे कि अब इस रिष्टे को ही खतम कर दे। हमारी हर एक सोच हमारा भविश्य बना भी सकती है और बिगाड भी सकती है। निभाना ही तो मुश्किल है, चहाना तो हर किसी को आता है। छोटी सोच के लोगों को बॉन वीटा भी बड़ा नहीं कर सकता। रिष्टा कभी भी किसी तीसरे की वजह से खराब नहीं होता, बलकि रिष्टा तो तब होता है जब अपना ही बैमानी करता है। सोच का अंधेरा रात के अंधेरे से ज़्यादा खतरनाक होता है। कुछ लोगों को कभी माफ नहीं करना चाहिए। फिर चाहे रिष्टे तूट जाएं या कोई साथ छोड़के चला जाए। आजकर लोग इतने गिर गए हैं कि वो बस फाइदा उठाना ही जानते हैं। आप जितनी सचाई से रिष्टे निभाएंगे लोग उतना ही ज़्यादा आपका दिल दुखाएंगे। आपके जजबाद, आपके वक्त और पैसों से भी ज़्यादा एहमियत रखते हैं। इसलिए उन्हें वहीं खर्च करो जहां उनकी कदर हो। खुद को दूर रखना दुनिया की चाल से, यहां किसी को फर्क नहीं पड़ता हमारे अच्छे या बुरे हाल से। लोग भले ही पहचानते नाम से हों, लेकिन याद तो इनसान के सुभाव को ही रखा जाता है। अरे आदमी तो दुख में काम आना चाहिए, खुशी में तो हिजड़े भी नाचने आ जाते हैं। गलत लोगों से ज़ादा सजा तो आज की दुनिया में शरीफ लोगों को मिलती है। जिन्दगी में गलत लोगों के आने का कभी अफसोस मत करें। क्योंकि गलत लोग भी आपको कोई न कोई सही सीख दे कर ही जाते हैं। सम्मान चाहे सब का करो लेकिन इज़त उतनी ही दो जितनी सामने वाला आपको देता है। तेरे बदल जाने का कोई दुख नहीं है मुझे। मैं तो बस अपने भरोसे पे शर्मनदा हूँ। कई बार आप किसी चीज की एहमियत तब तक नहीं समझ पाते जब तक वो चीज आपकी जिन्दगी से चली नहीं जाती है। दुख दिमाग की उपज है। आप जितना सोचोगे दुख उतना ही बढ़ता जाएगा। जब पैसे आते हैं तो इजद भी आती है। लेकिन याद रखना वो इजद पैसे की है। तुम्हारी नहीं।